देखिए, जब भी आप किसी भी इंजीनियर या फिर आर्किटेक्ट को अपने मकान का नक्शा बनाने के लिए हायर करते हैं तो वो आपके मकान का नक्शा बनाने का कितना पैसा चार्ज करते हैं, ये बात जानने की सभी को इच्छा होती है, क्योंकि वो चाहते हैं कि वो एक अच्छा से अच्छा मकान बना सके जिससे उन्हें लोगों का अटेंशन मिल सके। तो देखिए, सबसे पहले ये दो तीन टाइप्स के होते हैं, जिनमें पहला आता है सिंपल लेआउट के साथ में। देखिए, ये इस प्रकार के नक्शे होते हैं जिसमें इंजीनियर जो है आपके मकान में बीम और कॉलम की कास्टिंग कहाँ पे होनी चाहिए और आपके मकान का सिंपल एलिवेशन लुक आपको तैयार करके देता है, क्योंकि बहुत से मिडिल क्लास फैमिली के लोग ऐसे होते हैं जो अपने मकान को सिंपल तरीके से बनवाना पसंद करते हैं, पर उन्हें ये नहीं पता होता है कि उनके मकान में बीम और कॉलम की कास्टिंग कैसे देनी है और कहाँ पे देनी है जिससे वो ज़्यादा से ज़्यादा लोड बेयरिंग कर सके। तो इस प्रकार के जब आप इंजीनियर से नक्शे बनवाते हैं तो इसके लिए इंजीनियर आपसे दो से तीन रुपये स्क्वायर फीट तक का चार्ज लेता है। अब दूसरा आता है 2D पैटर्न। इसमें जो इंजीनियर है वो आपके बीम कॉलम की लोकेशन देता है, साथ में आपकी एलिवेशन डिज़ाइन कैसी होनी चाहिए ये आपको प्रोवाइड कराता है। और इस काम के लिए जो इंजीनियर है वो आपसे पाँच से छः रुपये स्क्वायर फीट तक के चार्ज आपसे लेता है। देखिए, अब तीसरा जो पैटर्न आता है वो है 3D पैटर्न। इसमें आपके मकान में बीम कॉलम की लोकेशन, आपके मकान में फर्नीचर कैसा होना चाहिए, आपके मकान में अंदर जो इंटीरियर वर्क है वो कैसा होना चाहिए, इसमें दीवारों का रंग क्या होना चाहिए, वो कैसा होना चाहिए, इन सभी चीज़ों के बारे में आपको इंजीनियर पूरी जानकारी देता है। साथ में अगर आप इस काम के लिए आर्किटेक्ट को हायर करते हैं तो इसके लिए आपको थोड़ी अच्छी खासी मोटी रकम भी आर्किटेक्ट को देनी पड़ती है। पर इसमें इंटीरियर डिज़ाइनिंग के काम जितने भी होते हैं वो सब आर्किटेक्ट के अंडर में होते हैं और कई जो नक्शे आपको बनाकर दिए जाते हैं उनमें वास्तु दोष का भी पूरा पूरा ध्यान रखा जाता है। और इस काम की अगर हम बात करें, इससे जो 3D पैटर्न के नक्शे बनाए जाते हैं इसमें आपसे क्या चार्ज लिया जाता है, तो इसमें जो इंजीनियर का चार्ज है वो सात से आठ रुपये स्क्वायर फीट तक का होता है। और अगर आप इंटीरियर डिज़ाइनिंग का काम आर्किटेक्ट को देते हैं तो इसमें आपको आपके जो बजट होता है उससे तकरीबन 20% एक्स्ट्रा cost आपको आर्किटेक्ट को देना होता है। तो उम्मीद करते हैं वीडियो कहीं ना कहीं आपके लिए हेल्पफुल साबित होगा। आज चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आने वाले वीडियो के अपडेट्स आप तक पहुंचते रहें। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।